एक सर्वे के नुसार देश की जितनी आबादी है उससे दोगुना खाना डेली बनता है देश में लेकिन फिर भी लोग देश में भूख से मर रहे हैं बच्चे को पोशन के शिकार हैं एगरिकलचर मिनिस्ट्री की हिसाब से 50,000 करोड का खाना देश में हर साल घटर में बहाया जाता है धियान से सुनिये हम उसी देश की बात कर रहे हैं जहां अन को भगवान मना जाता है जहां खाने के दाने को फिकना हराम मना जाता है एक और गिनाजिशन जिसका नाम भूख ह उसके सर्वे के मताबिक 20 करोड भारती रोजाना बिना भोजन के सोते हैं सतर लाग बच्चे कुपोशन और भुखमरी से हर साल मर जाते हैं देश की 45 प्रतिशत जमीन जो बंजर होने लगी है जहां वाटर लेवल डाउन हो गया है उसका कारण है कि उन जमीनों से जंगल काट दिये गए ताकि खेती की जा सके और लोगों का पेट भर सके लेकिन इस भारी कीमत पर हम जो अनाज उप जाते हैं उसे खाते नहीं फेक अगर इंसान है तो प्लीज राशन का समान उतना ही खरीदें जितनी जरूरत हो ओफर्स के चक्कर में ज्यादा कभी न लें क्योंकि वह कूड़े दान में ही जाएगा 20 प्रतिशत समान हम भारती जो खाने के लिए खरीदते हैं वह फेक देते हैं स्टेटिस्टिक्स को ध्य दिमाग में रखें बाजार से सबजीया लेकर आते वक्त ध्यान देगी घर में कितनी इस्तमाल होगी और कितनी वेस्ट होगी हरी सागभाजियों को पहले बनाकर खत्म करें अन्यता फेकने में जाएगी दिन का खाना बच गया है तो उसे रात में फ्रिज से निकाल कर इस् कीजिए उनके साथ मिलकर कॉंटेट कीजिए अपने आसपास के एंजी उसको वो हेल्प करेंगे यह खाना जरूरत मंदों तक पहुचाने के लिए शादी पार्टियों में भी चीज की जा सकती है और इन सबसे बड़ी बात आप सभी युवाओं से देश के यूथ से विनत जाएगी जहां से हूं वहां की बात करता हूं भारत करने वाला हूं भारत की कहानी कहूंगा एक कहावत है मेरे देश में जहां अन्न का अपमान होता है वहां लक्षमी नहीं आती जिस घर में खाने की बेजज़ती होती है वहां बरकत नहीं होती तो इतना ही कहेंगे उतना खाने के लिए है फेकने के लिए नहीं जहांकि चीज है ना वही रखनी चाहिए और यह वीडियो शेर करने के लिए देखकर भाग जाने के लिए नहीं तो कि आप तो भाग जाएंगे पर आपकी अंतरात्मा कचोटती रहे आपको धन्यवाद कर दो